Hi Everyone तो ये है JavaScript की पहली वीडियो इस वीडियो में मैं आपको बताऊऊंगा कि JavaScript में print कैसे करते हैं और हम कैसे variable declare करते हैं और उसमें हम कैसे value store कर सकते हैं और साथ ही हम अपना program Node.js की तुरू कैसे run कर सकते हैं टर्मिनल में तो सबसे पहले हमें यहाँपर तो मैं file create कर लेता हूँ intro.js जो कि javascript का extension होता है और enter और यह हमारी नई file बन जाएगी और अब हम सबसे पहले देखेंगे कि हम javascript में कुछ भी print क्या से ज़र सकते हैं तो हमें print करने के लिए type करना होगा console.log और parenthesis के अंदर double quotes में hello javascript और यहां पे हमें semicolon लगार भी सकते हैं नहीं भी लगा सकती कोई issue नहीं आएगा और semicolon लगाना एक good practice होती है और हमें semicolon लगाना चाहिए और अब इसे run करने के लिए हमें इस file पे right click करना होगा और यहां पे click करना होगा open in integrated terminal अब हमारा terminal खुल जाएगा terminal खुलने के बाद यहां पे हमें type करना होगा node, node के बाद file का नाम intro.js और हमें enterprise करना होगा तो हमारा output आजएगा hello javascript यहां terminal कोई सा भी हो सकता है मैंने git bash इंस्टॉल कर रखा है इसलिए मेरे में यह आ रहा है आपके में cmd आएगा अगर आपने कोई extra terminal इंस्टॉल नहीं कर रखा है हम इसमें भी run कर सकते हैं बहुत इसलिए इसमें भी same process है कोई अलग नहीं है node, file का नाम, file का नाम भी हम दो असान सा तरीका है एक single line में console.lock, parenthesis के अंदर, double quotes के अंदर हम जो भी type करेंगे वो print हो जाएगा और double quotes नहीं अगर हम single quotes में भी type करें तो भी same output आएगा, double quotes, single quote हम कुछ भी लगा सकते हैं, वो हमारी choice है इसमें भी कोई issue नहीं आएगा, और हमें program run करने के लिए जरुदी नहीं कि right click मार के ही करें, यहाँ से आप direct control और escape की नीचे जो button होता है, जिस पर tilde का sign होता है, वो press करें, साथ में तो terminal खुल जाता है, हम ऐसे भी run कर सकते हैं अब आते हैं variable पे, तो सबसे पहले variable होता गया है अगर हमें कुछ भी चीज store करनी है, तो हमें variable create करना होता पड़ेगा और variable create करनी के लिए, चो keyword होता है, वो है let, let प्लस variable का name, variable का name हम कुछ भी लिख सकते हैं और variable की name के बीच में कोई space नहीं आना चाहिए तो variable name हमने variable का नाम ले लिया और यहां पे हम कुछ भी store कर देते हैं तो हमने ऐजा वो store कर दी, यहां पर यह red line इसलिए आ रही है, यह error show कर रहा है कि यह हमने यहां पर variable type कर रखा है इसे हमें commented out करना पड़ेगा, अब यह variable store हो गया, यहां let के through हमने declare किया है और इसमें हमने 12 की value store कर दिया है अब हमें अगर हम console.log variable name करेंगे, तो terminal में इसकी जगे 12 print होगा यह देखिए, यहां पर 12 print हो रहा है, और variable में ज़रूरी नहीं कि हम number ही store करें, हम variable पर एक string भी store कर सकते हैं string क्या होती है, string होती है किसी भी word को string कहते हैं, या कि हम sentence भी as a string यूज कर सकते हैं, जैसे कि मैं लिक देता हूँ है, आपके, my name is प्रभात, यह भी एक as a string है, variable to, variable का नाम है, यहां पर ज़रूरी नहीं variable to, यहां पर हम कुछ भी लिक सकते हैं, a, b, c, as a, b, c लिक सकते हैं, और अभी से print करने के लिए, console.log, abc, यह हो गया, my name is प्रभात, तो इस वीडियो में बस इतना ही, इस वीडियो में मैंने आपको बताया है, कि हम कैसे print कर सकते हैं, और कैसे variable को declare कर सकते हैं, यह let keyword compulsory है, इसके through ही variable declare होता है, ओके, thank you, अब मिलते हैं, नेक्स वीडियो में,